नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar और मैं आपके साथ सरोज सिंह। महागठबंधन की गाड़ी अब अग्निपथ पर चल रही है और अग्निपथ का रास्ता कितना मुश्किल और कठिन होता है ये आपको बतलाने की ज़रूरत नहीं है। कल दिल्ली में एक बैठक हुई कांग्रेस की और आरजेडी की सीटों के बंटवारे को लेकर। कहा गया वही पुरानी बात कि कांग्रेस को नौ सीटें चाहिए, आप ये मैसेज पहुंचा दीजिए लालू प्रसाद को। लालू प्रसाद भी वर्चुअल जुड़े हुए थे, tejashwi yadav भी वर्चुअल जुड़े हुए थे, लेकिन कांग्रेस ने एक औपचारिक अनुरोध कर दिया है आरजेडी के को। तो अब आगे क्या होने वाला है? क्या लालू प्रसाद इन सब प्रस्तावों को मानेंगे? जनता दल यूनाइटेड ने पहले से सोलह का दावा तो कर ही रखा है, ये खबर हम आपको बता चुके हैं। तो क्या आरजेडी इन सारे प्रस्तावों को हंसते हंसते मान लेगी, ये सोचकर कि महागठबंधन की गाड़ी को अग्निपथ से आगे ले जाना है तो इसको मानना ही पड़ेगा? क्या ये इतना आसान है? तो इसका जवाब ना में है, ये इतना आसान है नहीं कि महागठबंधन की गाड़ी इतनी स्मूथली चल जाए, खासकर सीट शेयरिंग की बात है। और सीट शेयरिंग के बाद जब सीटों का चयन होगा तो वो और भी मुश्किल होगा कि कौन किस सीट पर लड़ेगा। जनता यूनाइटेड पहले कह चुका है कि जो उसकी सीटिंग सीटें हैं उस पर वो चुनाव लड़ेगा, एक दो सीटें एक्सचेंज हो सकती है, लेकिन संख्या हम सोलह से कम नहीं करेंगे। तो ये जो फार्मूला बहुत दिनों से चर्चा में है, आप भी लोगों ने सुना होगा, सोलह सोलह छः और दो बांट लेते हैं, सत्रह सत्रह चार और दो बांट लेते हैं, कांग्रेस को एक राज्यसभा सीट देते हैं। तो क्या ये इतना आसान है? अगर यही होना है तो फिर दिक्कत क्या है? फिर अग्निपथ है कहाँ? फिर तो रेड कारपेट बिछा हुआ है महागठबंधन की ओर से। जब इतना आसान है बंटवारा कि सोलह सोलह सीटें जनता दल यूनाइटेड को, सोलह सीटें आरजेडी को, छः सीटें कांग्रेस को, दो सीटें वाम दलों को, तो ये तो आसान फार्मूला है। तो इसके लिए फिर बैठक और विमर्श करने की ज़रूरत क्या है? सत्रह सत्रह भी लेते हैं तो चार सीटें कांग्रेस को, दो सीटें वाम दलों को, कांग्रेस को एक राज्यसभा की सीट दे जाएगी। एकदम आसान फार्मूला है, इसमें फिर बहस की गुंजाइश कहाँ बनती है? फिर ये बैठकों का दौर क्यों शुरू हो रहा है और दावा क्यों किया जा रहा है कि हम इतनी सीटों पर लड़ेंगे, हम इतनी सीटों पर लड़ेंगे? तो हम आपको बताएं, जो हमारे सोर्स कहते हैं कि लालू प्रसाद ने अपने मन में जो बात रखी है वो ये है कि rashtriya jantadal बाईस सीटों पर चुनाव लड़ेगा, बाईस सीट आरजेडी को चाहिए। इसके पीछे लालू प्रसाद का अपना तर्क है कि वो बाईस सीटों पर क्यों लड़ना चाहते हैं।
सबसे बड़ी बात कि आरजेडी का अभी कोई नुमाइंदा नहीं है लोकसभा में, ये बात जग जाहिर है। 19 में करारी शिकस्त मिली थी लालू प्रसाद को, इसलिए वो चाहते हैं कि ये जो 24 का मौका है इसको भुनाया जाए। उन्नासी विधायक जिस पार्टी के पास हो और 35 फीसदी एकदम ठोका हुआ वोट जिस पार्टी के पास हो, वो कम सीटों पर क्यों कंप्रोमाइज करेगा? फिल्म Sholey का जेलर क्यों बनेंगे लालू प्रसाद कि आधे इधर चले जाइए, आधे इधर चले जाइए, बाकी सब कांग्रेस और वाम दल में चले जाइए, ऐसा होता है क्या? तो Sholey फिल्म की जेलर लालू प्रसाद नहीं बनेंगे 24 में। उनकी अपनी स्ट्रेटजी है कि हमको 22 सीटें लड़नी है। इसके पीछे एक कारण ये बताया जा रहा है कि मुकाबला बहुत टाइट होने वाला है। जो राम लहर अब शुरू ही हो गया है, वो सुनामी में बदलेगा या क्या होगा ये तो 22 के बाद पता चलेगा। लेकिन भाजपा की जो तैयारी है संगठन के लेवल पर, नवराष्ट्रवाद के लेवल पर और संसाधन के लेवल पर, और जो राम मंदिर का एक नया मामला है और जो मोदी गारंटी है वो है, इन तमाम चीज़ों का मुकाबला करना है लालू प्रसाद को। तो वो चाहते हैं कि मुकाबला हो, लेकिन आरजेडी को सीटें इस बार ज़्यादा मिले। 10 से ज़्यादा सीटें जीतने का लक्ष्य है। अगर 50% भी स्ट्राइक रेट होता है आरजेडी का तो फिर 11-12 सीटें जीत सकता है rashtriya jantadal. क्योंकि लालू प्रसाद की सोच है कि 10 से नीचे की सीट जीती हुई सीट वो राष्ट्रीय राजनीति में अपना कोई बार्गेनिंग पावर वो रख नहीं पाएंगे। तो हर हाल में 10 से ज़्यादा सीटें जीतनी है, वो जितनी हो जाए, 12 हो जाए, 13 हो जाए, लेकिन 10 एक बेस लाइन बनाया है लालू प्रसाद ने कि उतनी सीटें तो हमको जीतनी है। लेकिन चूंकि मुकाबला बहुत टाइट है बीजेपी के साथ और उनके सहयोगी दलों के साथ, एनडीए के साथ, तो फिर ये मान के नहीं चला जाए कि एक तरफा मुकाबला होगा। मुकाबला होगा, बहुत कांटे का मुकाबला होगा। तो 50% भी स्ट्राइक रेट अगर आरजेडी का होता है तो 10 से ज़्यादा सीटें मिलेगी, तो वो फिर आगे की राजनीति भी कर सकते हैं, विधानसभा के लिए भी अपना दावा ज़्यादा मजबूत कर सकते हैं। और जो सबसे बड़ी बात है कि tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाना है बिहार का, उसके लिए भी लॉबिंग कर सकते हैं। एक बात और लालू प्रसाद के दिल में चल रही है कि अब जो ये बातें हो रही थी कि नीतीश कुमार पावर ट्रांसफ़र करेंगे और tejashwi yadav को सीएम बना देंगे, इसकी गुंजाइश हाल में जो सियासी घटनाक्रम हुआ है इसके बाद इसकी गुंजाइश बहुत ही कम हो गई है कि नीतीश कुमार लोकसभा चुनाव से पहले या लोकसभा चुनाव के बाद सत्ता का ट्रांसफ़र करेंगे और tejashwi yadav को नया मुख्यमंत्री बना देंगे। अगर कुछ भी होगा तो वो विधानसभा चुनाव के बाद ही होगा। अब इस वर्तमान विधानसभा में tejashwi yadav सीएम बनेंगे इसकी संभावना ना के बराबर है।
तो ये कहानी लालू प्रसाद अपने हिसाब से रच रहे हैं, लेकिन जब बातचीत होगी महागठबंधन की, उसमें ये सारी चीज़ें सामने आएगी। लालू यादव कितना बार्गेन कर सकते हैं, राजनीतिक नापतौल कर सकते हैं, गुना भाग कर सकते हैं, ये तो लालू प्रसाद की सियासी क्षमता से आप सब लोग वाकिफ़ हैं। हम भी जानते हैं कि सियासत के कितने बड़े खिलाड़ी हैं लालू प्रसाद। तो उनका अपना तर्क होगा कि आरजेडी को आप ज़्यादा सीटें यहाँ पे लड़ने दीजिए। बाईस सीट का दावा है, अब देखिए कितनी सीटों पर आरजेडी मान जाती है। ये तो जब जनता दल यूनाइटेड और आरजेडी के बीच बातचीत होगी तब पता चलेगा। लेकिन ये जो सत्रह सत्रह और चार और दो और सोलह सोलह छः और दो वाला मामला है, अगर यही होना होता तो फिर ये इतना रायता फैलता ही नहीं सीट गठबंधन को लेके और सीट शेयरिंग को लेके। तो ये एक अलग कहानी हो गई सीट गठबंधन को लेकर। एक और बड़ी खबर है, वो जनता दल यूनाइटेड की तरफ से आ रही है कि नीतीश कुमार अपने खास लोगों को चाहते हैं कि इस बार वो रणभूमि में उतरें, क्योंकि बड़े खिलाड़ी जब उतरेंगे तो जीत की संभावना भी बड़ी होगी। तो ये एक प्लान बना के नीतीश कुमार ने रखा हुआ है। क्या होगा जब सीट का अनाउंस होगा तब आपको पता चलेगा। लेकिन हमारे सोर्स बताते हैं कि विजय चौधरी जो उनके खासम खास मंत्री हैं, उनको बेगूसराय से चुनाव लड़ाया जा सकता है। इसकी तैयारी नीतीश कुमार अपने खास लोगों के बीच कर रहे हैं कि विजय चौधरी को लड़ाया जाए बेगूसराय से चुनाव। तो ये देखिए, सीट जनता दल यूनाइटेड की है नहीं, लेकिन जो सीटों का एक्सचेंज होगा, जैसे अगर मधेपुरा सीट आरजेडी को दे दी जाती है या सिवान सीट आरजेडी को दे दी जाती है, तो वैसे परिस्थिति में सीटों का एक्सचेंज होगा और बेगूसराय की सीट जनता दल यूनाइटेड को भी मिल सकती है अगर गठबंधन ये चलता रहा तो। तो नीतीश कुमार की स्ट्रेटजी है कि खास लोगों को, देखिए देवेश चंद्र ठाकुर का वो नाम अनाउंस कर चुके हैं, संजय झा के बारे में पता ही है, दरभंगा के लिए उनके लिए प्रयास किया जा रहा है, लॉबिंग की जा रही है। अशोक चौधरी के लिए जमुई सीट के लिए मांग की जा रही है। अभी हाल में ही अशोक चौधरी जमुई गए थे, काफ़ी लोगों से मिले, एक बार फिर उनकी एक्टिविटीज़ जमुई के इलाके में बढ़ गई है। बीच में शांत हो गई थी जब ललन सिंह से उनका टकराव हुआ था, लेकिन अब फिर वो जमुई आने जाने लगे हैं। तो इसका मतलब है कि एक इशारा नीतीश कुमार की तरफ से भी है कि आप लोग चुनाव में उतरिए, अखाड़े में उतरिए, रणभूमि में उतरिए और जनता दल यूनाइटेड को ज़्यादा से ज़्यादा सीट जिताइए, क्योंकि जो परखे हुए लोग हैं, बड़े नेता हैं, वो चुनाव में उतरेंगे तो उसका असर कुछ ज़्यादा ही पड़ेगा। तो लेकिन विजय चौधरी को लेकर ज़्यादा जोर है कि उनको बेगूसराय से चुनाव लड़ाया जाए। देखिए होता क्या है, पहले तो मामला सीट शेयरिंग का निपटना है, फिर सीटों के अदला बदली का मामला है, फिर कौन पहलवान किस अखाड़े में उतरेगा इसकी भी सूचना हम आपको बीच-बीच में देते रहेंगे। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।